हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और जैसा कि आपको पता है, शाम के पाँच बजे की जो आपकी क्लास होती है वो होती है CTET और MPTET स्पेशल क्लास। लगभग सारे सब्जेक्ट हम इसमें यहाँ पे देख लेते हैं डे वाइज। और आज की जो क्लास है वो है sanskrit Pedagogy के क्वेश्चंस हम यहाँ पे देखने वाले हैं, क्योंकि CTET और MPTET दोनों में ही इसका काफ़ी वेटेज होता है और इसे आपने इग्नोर कर दिया यानी कि आपकी संस्कृत बहुत भी अच्छी है तो भी अगर आपने Pedagogy सेक्शन नहीं पढ़ा है तो बहुत मुश्किल हो जाएगा इसको आंसर करना आपके लिए, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो। तो चलिए स्टार्ट करेंगे। स्पेशली जो लोग फर्स्ट टाइम CTET दे रहे हैं उन्हें बहुत ज़्यादा, अगर उन्होंने संस्कृत चूज़ की है तो बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है। सारी चीज़ें मैं बताऊंगी फ्यूचर में और बताते पढ़ाते पढ़ाते बताती जाऊंगी जो बारीकियां हैं उसकी। खैर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। खैर तो देख लेते हैं हम आज का फर्स्ट क्वेश्चन, स्टार्ट करेंगे सेशन। ओके, जितने लोग भी जुड़ चुके हैं रिप्लाई करने के लिए रेडी हो जाइए। सफल भाषा शिक्षिकाः विश्वसिति यत् तस्याः सर्वे छात्राः लक्ष्यभाषां प्रभावीरूपेण अधिगन्तुं समर्थाः भवेयुः इत्येतदर्थ मुखर मौनवाचन नाटकीकरण संगीत कला चित्रांकन प्रतिमा निर्माण भूमिका निर्वहण इत्यादीनां प्रविधानां सॉरी प्रविधीनां प्रयोगस्य आवश्यकता भवेत्। तस्याः विश्वासे कः सिद्धान्तः निहितः? ओके, क्वेश्चन काफ़ी लेंदी है पर आपको समझना तो पड़ेगा ही, तभी आपको इस, इसको आंसर कर पाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि सफल भाषा शिक्षिका, ऐसे आप हिंदी में पढ़िए, विश्व इसको ये विश्वास होना चाहिए कि उसके, ठीक है, तस्याह उसके सभी छात्र, सर्वे छात्रा सभी छात्र, जो भी लक्ष्य भाषा, मतलब लक्ष्य भाषा क्या होती है, जो भाषा हम पढ़ा रहे हैं, जैसे अभी हम संस्कृत पढ़ा रहे हैं तो हमारी लक्ष्य भाषा यहाँ पे संस्कृत है, संस्कृत सिखाना है बच्चों को, तो लक्ष्य भाषा को जो है उसके छात्र प्रभावी रूप से सीखने में समर्थ होने चाहिए। भवेयु आया, ठीक है, ये आपका तो चाहिए के अर्थ में हो गया। इसके बाद इसका अर्थ, ठीक है, इसका अर्थ होना चाहिए कि उनमें मुखर मौन वाचन, नाटकीकरण, संगीत, कला, चित्रांकन, प्रतिमान, प्रतिमान निर्माण, भूमिका निर्वहन, ये सारे जितने भी होते हैं इत्यादि प्रविधियाँ, ठीक है, इन सभी के प्रयोग की आवश्यक, प्रयोग, प्रयोगस्य यानी प्रयोग की आवश्यकता होनी चाहिए या होती है करके। तस्या विश्वास है। ओके, अब यहाँ पे बोल रहा है कि उसका विश्वास किस सिद्धांत में निहित है, यानी अब मैं आपको इसको अपनी भाषा में समझाती हूँ। अभी तो मैंने आपको बताया कि आपको एग्जाम में कैसे समझना है। तो देखिए, कोई एक सफल भाषा शिक्षिका होती है, जनरली उसको लगता है कि उसके बच्चे जो है, जिस छात्र हैं वो भाषा को प्रभावी रूप से सीखने में समर्थ है, यानी कि ये सारी ही चीज़ें जो होती है वो इसको, इनका प्रयोग कराना चाहिए, किया कराया जाना चाहिए बच्चों के द्वारा। और वो कौन से सिद्धांत को फॉलो कर रही है आपको बताना है। भाषाया स्वाभाविकम अधिग्रहणम बहुआयामी बुद्धि कौशलेन भाषार्जनम भाषा शिक्षणे प्रत्यक्षापागमस्य प्रयोगः भाषा अधिगमने संरचनात्मक उपयोगस्य सिद्धान्तः।
तो देखिए यहाँ पे प्रयोग का नाम ऊपर भी लिखा था, उसका उनका विश्वास ये है टीचर का इस सिद्धांत में कि भाषा सीखने में ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं, ये सारी जो चीज़ें हैं, अगर इन सब का जो यूज़ अगर कराया जाता है तो ये संरचनात्मक उपयोग का सिद्धांत के लिए वर्क करेगा। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही हो जाता है, भाषा अधिगमने संरचनात्मक उपयोगस्य सिद्धांत। ठीक है, करेक्ट आंसर आपका होता है यही। अगला देखेंगे, एनसीईआरटी इति संस्थाया प्रकाशिता राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा। अब देखिए ये तो आपको पता है एनसीएफ 2005 की बात हो रही है। अधिगमन क्षेत्रे रचनात्मक उपागमस्य कंस्ट्रक्टिव अप्रोच जो होता है अनुमोदनं करोति। निम्नलिखितेषु किं कथनं भाषा शिक्षण क्षेत्रे अस्य उपागमस्य भावं श्रेष्ठ रूपेण प्रतिपादयति। क्वेश्चन को थोड़ा सा डिटेल से हम यहाँ पे समझ लेते हैं। क्वेश्चन में आपको ये कह रहा है कि जो एनसीईआरटी संस्था द्वारा प्रकाशित किया गया एनसीएफ 2005 जो कि बहुत फेमस है, इसके बारे में मैंने अलग से क्वेश्चन भी आपको करा रखा है, शिक्षण बाल विकास एवं मनोविज्ञान वाली आपको प्लेलिस्ट में मिलेगा। इसमें अधिगम के क्षेत्र में रचनात्मक उपागम का अनुमोदन ये करता है। ठीक है, एनसीईआरटी ने जो प्रकाशित किया एनसीएफ 2005 उस वो तो यहाँ पे आपको बताना है इनमें से कौन सा कथन है जो भाषा शिक्षण के क्षेत्र में अस्य उपागम भाव, इस उपागम भाव को अच्छी तरह से प्रदर्शित करता है। ऑप्शंस देखिएगा, छात्रेभ्यः व्याकरण नियम व्याकरण नियमानां शिक्षण एवंच अधिगत ज्ञानस्य अधिकाधिकम् अभ्यासः, गहनतया साहित्याध्ययनाय अभिप्रेरणम् इत्यनेन च नवीन शब्दान् व्याकरण बिंदुन च ज्ञात, ये मात्राएं वगैरह नहीं लिखी हैं, थोड़ा सा मैं लगा देती हूँ। तेषां साहाय्यं विभिन्नानां श्रव्य दृश्य साधना नाम, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है मैं लगाती जा रही हूँ मात्रा, प्रयोगण प्रयोगेण होना चाहिए था, ये ऐसे दोनों में मात्रा लगेगी। अनुगमनात्मक कार्योण कार्येण होना चाहिए था, च नवीन शब्द रचना नाम च शिक्षणम। फटाफट से गेस कर लीजिए, उसके बाद मैं आपको डायरेक्ट इसका आंसर बता के और एक्सप्लेन कर देती हूँ, क्योंकि जो, जो सही आंसर है वो हमारा मिल चुका है हमें, ऑप्शन नंबर सी ही हो जाएगा। क्योंकि जब बात हो रही है कंस्ट्रक्टिव अप्रोच की, ठीक है, रचनात्मक उपागम की, तो यहाँ पे विभिन्न जो है श्रव्य दृश्य सामग्री है जो है उस साधन का प्रयोग करना और साथ ही साथ अनुगमनात्मक कार्यों जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो सारी चीज़ों को करा के बच्चों को नए, क्योंकि भाषा पढ़ा रहे हैं तो इन एक्टिविटीज़ से क्या नया सिखाएंगे, जाहिर सी बात है नए शब्द सिखाएंगे, नए वाक्यों की रचना सिखाएंगे, यही सारी चीज़ें करेंगे क्योंकि भाषा से पढ़ पढ़ा रहे हैं। तो निर्माण करना, रचना करना, वही आपका जाता है कंस्ट्रक्टिव अप्रोच के अंतर्गत। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ जो है बेस्ट तरीके से कंस्ट्रक्टिव अप्रोच को सपोर्ट करता हुआ है। ठीक है, इन सब का प्रयोग ज़्यादा बेस्ट होगा। निम्नलिखित किम मूल्यम समाविष्ट कक्षया, ओके, आपकी जो इंक्लूसिव क्लास होती है, समावेशी कक्षा, तो इनमें से कौन से मूल्य का संबंध इससे नहीं है? तो देखिए जो समावेशी कक्षा होती है उसमें क्या है, हर तरह के कुछ नॉर्मल विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे भी होते हैं, पिछड़े बालक भी होते हैं और सामान्य बालक भी होते हैं। तो वो आपस में एक दूसरे को सहयोग तो करते हैं, ठीक है, सहयोग की भावना उनमें होती थी, परस्पर सहाय, आपस में एक दूसरे को सहयोग करना, सहायता करना एक दूसरे की लर्निंग में, ये भी करते हैं। समानुभूति यानी कि सबको एक समान मानना, ठीक है, एक चाहे वो टीचर के लिए, सभी के लिए, सबको एक समान रूप में देखना, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी उसका से संबंध है। सहानुभूति इसके संबंधित नहीं आएगा, क्योंकि सहानुभूति मतलब रखना थोड़ा सा you know दया रखना, सिंपैथी रखना, तो वो कहीं ना कहीं जब आप किसी से स्पेशल सिंपैथी रखते हैं ना तो वो डिफ्रेंशिएट कर देता है कि ये अलग है, ये थोड़ा बेचारा टाइप है, है ना। तो ये चीज़ें, ये फीलिंग आने ही नहीं देनी है बच्चों में, सबको एक समान मान के चलना है। ऐसा नहीं कि समावेशी कक्षा है तो कुछ बच्चों के साथ हम स्पेशल सहानुभूति दिखाएं, और होनी चाहिए मन के अंदर, मैं नहीं कह रही हूँ कि सहानुभूति या किसी के प्रति नहीं होनी चाहिए, लेकिन वो शो नहीं होना चाहिए, ये इससे संबद्ध नहीं है। तो आपका ऑप्शन नंबर ए जो है यहाँ पे सही आंसर हो जाता है। ऐसा नहीं है कि मन में क्रूएल होना चाहिए किसी के लिए भी, खासकर एक टीचर को तो बिल्कुल भी नहीं, लेकिन या सबको एक समान मानना है। तत्र अनेक भौतिक बाधा भवन्ति यथा कक्षे भूमितले अत्र तत्र कीलित मंचानां पंक्तिः। या अध्यापिका एतादृशीं टिप्पणीं करोति सा उपर्युक्त स्थितौ स्वविस्तृत भाषा कक्षायां समस्यायां समाधानं प्राप्तुं किं कर्तुं समर्था। चलिए देख लेते हैं, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए तत्र मतलब होता है वहाँ, ठीक है, अव्यय में आ जाता है आपका। तो वहाँ पे यानी कहाँ पे, किसी क्लास में की बात हो रही है, अनेक भौतिक बाधा होती हैं, बहुत सारी भौतिक रूप से बाधाएं होती हैं कि जैसे कि बच्चे जो हैं क्लास में ज़मीन पे इधर उधर उल्टा सीधा कैसे भी जिसका जहाँ मन आता है बैठे रहते हैं, ठीक है। तो ऐसे में अध्यापिका जो है वो टिप्पणी करती है और कहती है कि कहीं नहीं, कहती है ठीक से बैठ जाओ, यानी कि इंस्ट्रक्शन दे रही है कि ठीक से बैठ जाओ, बच्चे इधर उधर बैठे हैं, टीचर उसको बता रही है बच्चों को कि किस तरह से बैठना है और सारी चीज़ें कर रही है ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पे इस प्रकार स्वविस्तृत भाषा कक्षा में समस्या के समाधान के लिए क्या कार्य करना चाहिए। ऐसी सिचुएशन जहाँ पे ऐसी भौतिक बाधाएं हैं, ऐसी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं बच्चे जो है इधर उधर जैसा मन होता है वैसे बैठे रहते हैं, क्या कर किया जा सकता है। क्वेश्चन अब देखिए, क्वेश्चन सिंपल सा था कि ऐसी क्लास जिसमें बच्चे इधर उधर ऐसे कहीं भी अपंक्तिबद्ध होकर बैठे रहते हैं, ऐसी सिचुएशन में एक टीचर को कौन सी एक्टिविटी देनी चाहिए, कौन सा कार्य कराना चाहिए कि बच्चे अच्छे से करें। लेकिन क्वेश्चन को इतना घुमाया फिराया ताकि आप थोड़े कंफ्यूज हों, एग्जाम में उल्टा सीधा लगा के आ जाएं। तो CTET बिल्कुल सन्नाम है इस चीज़ के लिए, तो आपको उस चीज़ के लिए रेडी होना है, ठीक है। क्वेश्चन का मेन पॉइंट ही आपको पकड़ना है, बाकी सारी चीज़ों को इग्नोर मारना है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर डी, लघु स्थाने सति अपि एकस्मिन् लघु मंचे चार पाँच छात्राणां, मतलब ये संख्या में लिखा लिखा हुआ है, समूह उपवेशनम। कहने का मतलब है कि छात्रों छात्रों को एक छोटे छोटे स्थान पे, लघु स्थान है, छोटे स्थान पर, है ना, चार पांच छात्रों के समूह के समीप साथ में बैठाना चाहिए टीचर को। तो ऐसे में क्या है, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। बच्चों को क्लास में इधर उधर से ग्रुप ग्रुप बना के, क्योंकि ज़मीन पे ही बैठना है, यहाँ पे सीधे सीधे ज़मीन की बात हो रही है, तो ग्रुप ग्रुप बना के बैठा सकते हैं। टीचर जो है वो ऐसी जगह बैठ सकता है जहाँ से वो सभी ग्रुप पे नज़र रख सके। तो क्या है, बहुत भीड़ भी नहीं होगी और क्लास व्यवस्थित भी दिखेगी और बच्चे भले ज़मीन पे बैठे हैं और चार पांच छात्र बैठेंगे तो आप उन, उनके हिसाब से उनको बैठा सकते हैं, किसके साथ आपको किसे बैठाना है, that's depends on you, teacher पे डिपेंड होता है। भाषा कक्षायाः सॉरी कक्षायां प्रवाहस्य विकास तदैव भवति यदा संपूर्ण कक्षा मिलित्वा स्वतंत्र रूपेण कार्य करोति यतो हि। देखिए, भाषा कक्षा के प्रवाह या गति का विकास तभी संभव होता है जब सभी यानी पूरी कक्षा मिलके स्वतंत्र रूप से कार्य करती है। ये यहाँ तक आपका क्वेश्चन में बताया है। अब उसके बाद आपके ऑप्शंस दिए हैं, थोड़ा आप उससे रिलेट करते हुए ऑप्शन को टिक करिएगा। छात्राः जानन्ति यत् अध्यापकः तान् शृणोति, अध्यापकः त्रुटिः ज्ञातुं शुद्धीकर्तुं च सज्जितः भवति, ये छात्राः आत्मविश्वस्ताः न सन्ति ते मौनं धर्तुं स्वतन्त्राः भवन्ति, छात्राः सम्प्रेषणार्थं लक्ष्यभाषायाः प्रयोगं कर्तुं प्रचुरमात्राया अवसरान् प्राप्नुवन्ति। देखिए, कोई भी भाषा में प्रवाह तभी आएगा जब छात्रों को उस भाषा का आपस में मिलकर स्वतंत्र रूप से उसको प्रयोग करने और उससे उस भाषा में संप्रेषण करने का अधिक से अधिक अवसर प्राप्त होगा, तभी भी होगा। और मैं इसका एक बेस्ट एग्जांपल आपको देख देती हूँ। अभी आप मेरे पुराने संस्कृत के वीडियो देख देख लीजिए, तो उसमें क्या है, संस्कृत मैं बहुत फ्लो में बोल रही हूँ, बहुत फ्लो में, फ्लुएंसी में। अभी मैं बीच बीच में क्लास लेती हूँ, ऑलमोस्ट जनरली मैं इंग्लिश की क्लासेस ले रही हूँ, यानी मेरे फ्लो में जो है वो इंग्लिश आ चुकी है। तो अब जब मैं संस्कृत पढ़ रही हूँ तो क्या मुझे संस्कृत, मतलब मैंने ही तो पहले भी पढ़ाया है, लेकिन कहीं ना कहीं फ्लुएंसी वो नहीं है, कहीं ना कहीं अटकने या फिर गलत उच्चारण की समस्या आ रही है। क्यों? क्योंकि प्रयोग के अवसर कम होते जा रहे हैं, हुए हैं, बढ़ेंगे प्रयोग के अवसर बहुत जल्दी, जून से बढ़ाऊंगी, डोंट वरी। तो ये चीज़ हम सबके साथ होती है। संप्रेषण अगर हम किसी भाषा में, लक्ष्य भाषा में कम करते हैं, प्रयोग कम करते हैं, तो उस भाषा में हमारी कम, वो प्रवाह जो होता है, गति जो होती है वो नहीं आती है, और अगर कभी हुई भी रहती भी है तो वो थोड़ी सी रुक जाती है। प्रभावी अधिगमनाय छात्राः कीदृशाः भवेयुः?
बहुत ही अच्छा प्रश्न, सिंपल सा प्रश्न, प्रभावी अधिगमन के लिए छात्रों का कैसा होना ज़रूरी है, कैसे होना चाहिए? जिज्ञासा पूर्णा सक्रियाः च, आज्ञाकारिणः, परीक्षा कृते सज्जिताः, मौन व्रत धारिणः निष्क्रियाः च। तो बिल्कुल यहाँ पे सही उत्तर होता है, बच्चों को भी के अंदर पहले तो जिज्ञासा होनी चाहिए और वो सक्रिय भी होनी चाहिए, दोनों ही चीज़ होनी चाहिए, दोनों पॉजिटिव में जाती है आपकी। अगला प्रश्न देखेंगे, एकस्य प्रभावी भाषा पाठस्य आरंभः ब्लैंक भवति। एक प्रभावी भाषा पाठ जो है, पाठ है, उसका आरंभ होना चाहिए या होता है किससे होता है, भवति मतलब होता है, फटाफट से बताइए। पाठस्य पाठ्य सामग्र्याः प्रस्तुति द्वारा, मनोरंजक गतिविधीनाम् अनुस्मरेण अभिप्रेरणया च, श्यामपट्टोपरि लेखनेन, पाठस्य अधिगमनात्मक उद्देश्य में अधिक उद्देश्यों की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा। सूची निर्माणेन, सबने आप सबने बनाया होगा एक लेसन प्लान, ठीक है, अपनी ट्रेनिंग पीरियड में लेसन प्लान वगैरह बनाया होगा। तो जब कोई भी पाठ आप पढ़ाने के लिए डिसाइड करते हैं तो उसमें आप उद्देश्य भी लिखते हैं कि ये पाठ पढ़ने के बाद क्या-क्या होगा, बच्चों के अंदर क्या-क्या चीज़ें आ जाएंगी, वो ये इस चीज़ को बोलने में ये सीखेंगे, इस नए शब्दों से परिचित होंगे। एक उद्देश्य होता है ना कि पहले हम उद्देश्य डिसाइड करते हैं कि ये पाठ हम पढ़ा रहे हैं तो उद्देश्य क्या-क्या होंगे। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही जाता है कि जो हम पढ़ाने जा रहे हैं पाठ सीखने के लिए, सिखाने के लिए, सबसे पहले एक सूची का निर्माण करना ज़रूरी होता है कि हमारा उद्देश्य क्या है इस पाठ को पढ़ाने का, और इस पाठ को पढ़ाते हुए हमें बच्चों के अंदर क्या-क्या जो है अधिगम कराना है, बच्चों के अंदर क्या किस चीज़ का विकास करना है। क्वेश्चन, सॉरी क्लास थोड़ी लॉन्ग हो जाती है क्योंकि एक्सप्लेनेशन ज़्यादा हो जाता है। किशोरान प्रति वरिष्ठानां व्यवहारः अनुचित भवति यतो हि, अच्छा प्रश्न है, इसको देख लीजिए। किशोरों के प्रति आप लोगों ने देखा होगा जो वरिष्ठ लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, प्रौढ़ हो जाते हैं, मतलब अच्छे काफ़ी एज के हो जाते हैं, एक्सपीरियंस हो जाते हैं, उनका व्यवहार अक्सर आपने देखा होगा थोड़ा अनुचित होता है। और इसको लेकर किशोरों को भी लगता है कि कोई मुझे समझता नहीं, कोई मुझे प्यार नहीं करता, कोई मेरे मन की बात नहीं समझ रहा है। ये चीज़ होती है जनरली लगभग सभी के साथ। ऐसा क्यों होता है, बस ये आपको बताना है। बाल सुलभ स्खलनानि प्रति तेषां क्षमा भावना, किशोराः अस्मिन् जगति कुत्रापि अनुपयुक्ताः इति तेषां स्वानुभूति, किशोरान् प्रति तेषां क्षमा प्रदानेच्छा, किशोराणां नैसर्गिक, मतलब देखिए पॉजिटिव वाला आंसर लीजिएगा, हर जगह ज़्यादातर ये क्षमा भावना, क्षमा भावना वाली सिचुएशन बता रहा है, ठीक है। और वरिष्ठ व्यवहार अनुचित क्यों होता है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही होगा, ठीक है, क्योंकि किशोर जो होते हैं वो नैसर्गिक स्खलन की सिचुएशन में होते हैं, यानी कि नैसर्गिक का मतलब होता है नेचुरल, जो चीज़ें नेचुरल हो, प्राकृतिक हो, जैसा होता है, होना चाहिए। इसके प्रति वो थोड़े असहिष्णु होते हैं, यानी कि इसके विरोधी होते हैं। उनमें रियलिटी का अभाव होता है, वो कल्पनाओं में ज़्यादा जीते हैं, है ना, जो किशोर होते हैं। तो और क्या है, जो लोग प्रौढ़ वरिष्ठ हो जाते हैं वो लाइफ में बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस कर चुके होते हैं, वो सही को सही, गलत को गलत, ये सारी इस उससे देखते हैं, नज़रिए से देखते हैं। आप सबके साथ भी होगा, आप किशोर रहे होंगे तो एक अलग फीलिंग रही होगी। अब आपको पता है कि अब आप कोई गलत जो आप खुद चाहे करते रहो, लेकिन अब आपको किसी को वो करते देखेंगे तो आपको तुरंत दिमाग में आता है कि नहीं ये गलत है, और आप उसको ओवर रूल करने लगते हैं, ऐसा नहीं ऐसा करो, ऐसा नहीं वैसा करो, ये गलत है, आप खुद उसकी बुराई करने लगते हैं। शायद आपने पहले खुद ही वो काम किया हो। तो ये चीज़ हो जाती है कि एक बार जब इंसान थोड़ा वरिष्ठ हो जाता है, एक्सपीरियंस हो जाता है, तो वह सही गलत क्या रियल है, क्या चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें समझने लगता है और उस नज़रिए से किशोर को देखता है, क्योंकि उसको बाल मनोविज्ञान की ज्ञान अगर नहीं है तो उसी नज़रिए से देखेगा, और इसीलिए वो किशोरों के प्रति अच्छा व्यवहार मतलब कि अनुचित व्यवहार करता है, जबकि किशोरों को बहुत ही ज़्यादा साइकोलॉजिकल तरीके से समझने की ज़रूरत होती है किसी को भी, चाहे वो पेरेंट्स हो चाहे वो टीचर्स हो। एनीवेज, तो ये एक छोटी सी क्लास थी, मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करिए। डेली शाम को पाँच बजे क्लास चलती है तो ज्वाइन कर लिया करिए, नोटिफिकेशन का कोई भरोसा रहता नहीं है तो आप प्लीज़ ज्वाइन कर लिया करिए। So thanks for watching, keep studying and bye bye.